नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछली कुछ वीडियो से मैं आपको लघु पाराशरी सीरीज के बारे में बता रहा हूं, तो आज हम लोग कवर करेंगे श्लोक 15, 16 और 17। तीनों एक ही टाइप के श्लोक हैं, लेकिन उस एक श्लोक से ही आप समझ जाओगे कि 16वें और 17वें श्लोक में क्या कहा गया है। अगर हम 15वां श्लोक आसानी से समझ लेते हैं। 15वां श्लोक समझना बहुत जरूरी है और मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि लघु पाराशरी बृहत पाराशर होरा शास्त्र का एक सार है, छोटा सा, जिसे कहते हैं कि बिहारी ने गागर में सागर भर दिया है। अगर आप उसको पढ़ लेते हैं तो फिर आपको प्रेडिक्शन करने में इतनी आसानी हो जाएगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि किस तरीके से हम लोग इस चीज को कर सकते हैं। तो आधे ना करते हुए मैं इसको शेयर कर लेता हूं प्रेजेंटेशन को आपसे। तो श्लोक है 15, जो हमारे सामने कहता है, केंद्र त्रिकोण तारो, केंद्र त्रिकोण तारो दोष युक्ता वापि स्वयं संबंध मात्रा द्विलीनो भविता योग कारको। क्या कहते हैं ये? ये कहते हैं कि केंद्र त्रिकोण के स्वामी में अगर संबंध हो और वो दोष युक्त भी हो तो भी संबंध मात्र से वो योग कारक बन जाते हैं। केंद्र और त्रिकोण के स्वामी अगर थोड़ा दोष युक्त भी हैं तो संबंध के कारण वो बहुत अच्छे योग कारक बन जाते हैं। संबंध आपको हमने बताए हैं, चार संबंध होते हैं। दृष्टि संबंध होता है, युति संबंध होता है, क्षेत्र परिवर्तन संबंध होता है, अन्यतर संबंध होता है जहां एक ग्रह किसी दूसरे ग्रह के घर में बैठता है और वो दूसरा ग्रह उस घर को देखता है। तो वो चार संबंध अगर बन रहे हों केंद्र त्रिकोण के स्वामी में, और इस श्लोक में केवल सबसे शक्तिशाली केंद्र त्रिकोण का स्वामी कहा गया है। इस श्लोक में स्पेसिफिकली कहा गया है कि सबसे शक्तिशाली केंद्र और त्रिकोण का स्वामी अगर आपस में दोष युक्त भी है तो भी बहुत अच्छे संबंध उनके बन सकते हैं। सबसे शक्तिशाली केंद्र त्रिकोण का स्वामी का मतलब क्या हुआ? देखिए, केंद्र हमारा जो होता है चौथा, सातवां और दसवां होता है। चौथे से सातवां बलि, सातवें से दसवां बलि होता है। तो दसवां भाव केंद्र का भाव सबसे ज्यादा उत्तरोत्तर बलि केंद्र हो। इसी प्रकार से त्रिकोण में पहला, पांचवा और नवा, पहले से ज्यादा अधिक बलवान पांचवा, पांचवे से अधिक बलवान नवा, तो नवा भाव त्रिकोण में अधिक बलवान। तो <clears throat> इनका संबंध यही है कहने का कि यदि नवे भाव का स्वामी जो कि त्रिकोण का स्वामी हुआ और दसवें भाव का स्वामी जो कि केंद्र का स्वामी, अगर आपस में सही में संबंध है, चार प्रकार के संबंधों में से कोई सा भी एक संबंध है इनके अंदर, और ये दोष युक्त भी हैं तो भी ये योगकारी रिजल्ट देते हैं, तो भी ये राजयोगकारी रिजल्ट। कैसे? देखिए, ये कुंडली आप देखिए, इस कुंडली में आप अगर मंगल को देखें, मंगल नवे भाव का स्वामी, नवा भाव हमारा सबसे ज्यादा बलि त्रिकोण हुआ, इसका स्वामी है मंगल। मंगल नवे भाव का स्वामी है। और केंद्र का स्वामी कौन है? केंद्र का स्वामी दसवां भाव केंद्र भाव है, इसका स्वामी गुरु है, जुपिटर है। 9 नंबर राशि यहाँ पे है, उसका स्वामी जुपिटर है। सीधे सी बात हो गई। तो केंद्र का स्वामी और त्रिकोण का स्वामी, दोनों बलि केंद्र और बलि त्रिकोण के स्वामी हो गए, दोनों में संबंध हो गया, क्योंकि मंगल जुपिटर को पूर्ण दृष्टि से दिखता है और जुपिटर भी मंगल को पूर्ण दृष्टि से देखता है। तो जो चार संबंध हैं उनमें से एक संबंध दृष्टि संबंध भी है, जैसे मैंने बताया एक संबंध युति संबंध है कि एक साथ बैठे हों, एक साथ एक दूसरे को देख रहे हों, एक दूसरे के क्षेत्र में राशि में चले गए हों और एक दूसरे के घर में बैठा हो और दूसरा अपने घर को देख रहा हो, ये चार संबंध। तो यहाँ मंगल और गुरु का संबंध बन रहा है, मंगल त्रिकोण का स्वामी है, गुरु 10वें भाव का स्वामी, केंद्र का स्वामी, यानी एक सबसे बली त्रिकोण का स्वामी, एक सबसे बली केंद्र का स्वामी, इन दोनों में संबंध बन गया। लेकिन आप ये देख सकते हैं कि जो जुपिटर है, जो केंद्र का स्वामी है, वो शनि के साथ बैठा हुआ है। शनि क्या है? शनि इसमें 12वें भाव का स्वामी है और 11वें भाव का स्वामी है, इस कुंडली के लिए अशुभ है। जुपिटर सूर्य के साथ बैठा हुआ, सूर्य यहाँ छठे भाव का स्वामी, ये भी इस कुंडली के लिए अशुभ है। अब कहने का मतलब ये हुआ कि जुपिटर जो है वो सूर्य और शनि के साथ बैठा हुआ है, इसलिए वो दोषयुक्त हुआ, यानी केंद्र का केंद्र का स्वामी दोषयुक्त हो गया। इसी प्रकार त्रिकोण का स्वामी मंगल, बलि त्रिकोण का स्वामी मंगल, उस पे शनि और सूर्य की दृष्टि है तो वो भी दोषयुक्त हो गया, दोनों दोषयुक्त हो गए। लेकिन उसके बावजूद भी ये बहुत योगकारक रहेंगे अपनी दशा अंतरदशा में। यही ये श्लोक कहता है कि सबसे बली केंद्र और सबसे बली त्रिकोण के स्वामी में अगर संबंध हो और वो दोष युक्त भी हो तो भी उनका दशा अंतरदशा में योगकारी प्रभाव मिल, ये श्लोक में कहा। तो आशा करता हूं कि आपको ये श्लोक समझ में आ गया होगा, बिल्कुल ढंग से समझ में नहीं आया हो तो कमेंट करके दोबारा भी पूछ सकते हैं। और इसके अलावा हम लोग अपनी एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने वाले हैं जल्द ही। पहले भी कई सारे बैच हो चुके हैं, आप लोगों में से बहुत लोगों ने पढ़ा भी होगा। तो जो भी वो बैच स्टार्ट करना चाहते हैं, जो बैच में एडमिशन लेना चाहता है, वो हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। जल्द ही हम लोग शुरू करें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय।